प्रे प्यारे देश वास्चियों एक और महत्वपुन विजह है एक ता एक जूपता इतने बड़े देश को उसकी भीवीतिता को हमें सेलिप्रेट करना है इतने पंध्व परंपराएं यह हमारे आन बान शान है कोई नीचा नहीं कोई उंचा नहीं है सब बराबर है कोई मेरा नहीं कोई पराएं नहीं सब अपने है यह भाव एक ता के लिए बहुत जरूरी है गर में भी एक ता की निवत अभी रखी जाती है जब बेटे बेटी एक समान हो अगर बेटे बेटी एक समान नहीं होगे तो एक्ता के मंत्र नहीं गुच सकते हैं जेंडर इक्वलिटी हमारी एक्ता गली पहली जब हम एक्ता की बात करते हैं अगर हमारे एक ही परामिटर हो एक ही मांदन हो जिस मांदन को हम कहें इंडिया फस्ट मैं जो कुछ भी कर रहा हूं जो भी सोच रहा हूं जो बोल रहा हूं इंडिया फस्ट के अनुकुल है एकता का रास्ता खुल जाएगा तो हमें एकता से मांद्रे का वो मंत्र है हमें इसको पकड़ना है मुझे पुरा विश्वास है कि हम समाज के अंदर उंचने के भेद भावों से मेरे तेरे के भेद भावों से हम स्रब की पूजारी बने स्रमिये वजयते कहते हैं स्रमिक का सम्मान यह हमारा स्वभाव बना चाहिए लेकिन भाईयो भेनो मैं लाल के लिए से मेरी एक पिड़ा और कहना चाहता हूँ यह दर्द में कह भी ना नहीं रहता हूँ मैं जानता हूँ चाहिए लाल के लिए का विश्य नहीं हो सकता लेकि मेरे भीतर का दर्द में कहां कहूंगा देश्वास्यों के सामने नहीं कहूंगा तो हां कहूंगा और वो है किसी ने किसी कारण से हमारे अंदर एक ऐसी विक्रुती आई है हमारी बोलचाल में हमारी बहवार में हमारे कुछ शब्दों में हम नारी का अपमान करते हैं क्या हम स्वभाव से संस्कार से रोज मरा की जिन्दगी में नारी को अपमानित करने वाली हर बात से मुक्ति का संकल्प ले सकते हैं नारी का गवरो राज के सपने पूरे करने में बहुत बड़ी पूंजी बनने वारा है ये सामर्थ में देख रहा हूँ और इसलिए मैं इस बात का आग रही हूँ